रांची में महिलाओं की एक टोली ऐसा गुलाल बनाने में जुटी है जो सुगंधित होने के साथ साथ सेहत से भी भरपूर है। यह खाने में स्वादिष्ट तो है ही, लगने के बाद ये आपके चेहरे को और भी निखार देगा। आपको मेरी ये बातें थोड़ी अटपटी लग रही होंगी, क्योंकि गुलाल तो खाने में नहीं बल्कि होली के मौके पर एक दूसरे के चेहरे पर लगाने के काम आता है। यही नहीं, अमूमन इससे चेहरा निखरता नहीं बल्कि इससे कई तरह के स्किन प्रॉब्लम्स हो जाते हैं। तो आपको बता दें कि मेरी बात सौ टके सच है। हम जिस गुलाल की बात कर रहे हैं, दरअसल वह फलों और पान के पत्तों से तैयार होता है।
हम लोगों ने इसे ऑटोमेटिक तरीके से बनाने का कोशिश किया है और अभी से हम लोग प्रोडक्शन शुरू कर दिए हैं। हम लोगों के पास ऑर्डर्स भी हैं और आने वाले दिनों में हम लोग इसमें और कई वैरायटीज़ लाने का कोशिश कर रहे हैं।
होली में हालाँकि अभी काफी वक्त बाकी है, लेकिन अपने गुणों के कारण यह गुलाल कम समय में ही लोगों की पहली पसंद बन गई है और देखते ही देखते बाजार में इसकी मांग अपने उत्पादन लक्ष्य के बहुत ही करीब पहुँच गई है।
युवा तरक्की नहीं करेंगे, महिलाएँ तरक्की नहीं करेंगी, तब तक देश तरक्की नहीं कर सकता है। तो ये हमारा मानना है, इसलिए हम लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं और ख़ास करके महिलाओं को रोज़गार के अवसर प्रदान किए।
इन महिलाओं की कुछ अलग करने की लालसा ने इनके भविष्य के लिए एक मजबूत नींव तैयार कर दी है और ये तेजी से आर्थिक संबल की ओर बढ़ रही है।
टन तो हम लोगों को ऑर्डर्स मिल चुके हैं और वी होप कि हम लोगों का ये लोगों को पसंद आए।
होली का रंग ऐसा कि अंधेरा घबराए, गुलाल हो ऐसा कि सबके जीवन में खुशियाँ लाए। इसी आशा और विश्वास के साथ ये महिलाएँ भी फ्रूट गुलाल बनाने में तल्लीन है कि होली इनके जीवन में खुशियों की बारिश करेगा। रांची से अवधेश गौतम के साथ मैं दिवाकर कुमार।